जल से भगवान को स्नान कराइए। यदि कोई भी मंत्र नहीं आता है तो हर हर गंगे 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 ये बोल करके भगवान को जल चढ़ा दीजिए। जल चढ़ाने के तत्पश्चात फिर उनको जो कच्चा दूध आपने कटोरी में रखा है उस दुग्ध के द्वारा उनको स्नान कराइए। दूध से ओम पय पृथिव्याम पयो कदीघु पयो दिवतंस्ते पयोदः। देखिए, जब आप दूध से आप भगवान को स्नान कराते हैं तो धरती जिन जिन चीजों को उगलती है वो सबके आप अधिकारी हो जाते हैं, उसके मालिक हो जाते हैं। दूध से भगवान को स्नान करना कराने पर कोई भी देवता हो भक्त का ऋणी हो जाता है। ये जितनी भी चीजें, यहाँ तक कि घृत स्नान से भी बहुत ज्यादा बड़ी महिमा इस दुग्ध स्नान की। दूध का स्नान वंश वृद्धि को नहीं रोकने देता। इसमें श्रद्धा रखिए। पयस्वती प्रदसः संतु मय्यम, वेद के अद्भुत मंत्र हैं। दूध के तत्पश्चात फिर जल से स्नान कराइए, एक क्रम है इसका। फिर दही से स्नान कराइए। दही की महिमा आज अब ये थोड़ी देर पहले आप सुन ही रहे थे। ओम दधिक्राब्डो अकारसम जिशो रसोत्सवायनः सुरविनो मुखाकर प्रहण आयु दही से स्नान, उसके बाद फिर जल से स्नान कराइए। उसके बाद घी से स्नान कराइए। ओम घृतम मिक्षे घृतमस्यो निगते श्रुतो घृतमस्यधाम। ओम वसोहो पवित्रमस्य सुधारम वसोहो पवित्रमस्य सुधारम देवस्त्वा सविता पुनात वसोहो पवित्रेण सतधारेण सुपाकाम दुक्षः। बेटा हमसे सब मंत्र आते हैं, तुम्हें तो अभिषेक में इसलिए बुलाते हैं क्योंकि ब्राह्मण के द्वारा कराया गया अभिषेक तत्काल सौ गुना फल तत्काल प्राप्त कर लेता है। खुद करेंगे एक गुना और ब्राह्मण से करवाएंगे। पूजा में बैठे ब्राह्मण मंत्र बोले शीघ्र ही इंटू हंड्रेड पूरा सौ गुना होता है। तो ये बच्चे अभिषेक कराते हैं। मैं नहीं ये बोल रहा था, अभिषेक के पूजा के सगरे मंत्र हमसे आते हैं, हम तुमसे तो इसलिए अभिषेक कराते हैं क्योंकि ये सौ गुना हो जाए तत्काल, इसलिए इनके प्रति श्रद्धा रखिए। यह तो sanatan dharma की आन बान और शान है। भगवान नारायण का मुख है ब्राह्मण। भगवान इनके मुंह से खुद बोलता है। भगवान ब्राह्मण के मुख से बोलता भी है, ब्राह्मण के मुख से भोजन भी करता है और इनके मुख से वो आशीर्वाद भी देता है। इनका मुख भगवान का मुख है।